नमस्कार LIBRA LIBRA यानी TULA राशि। मैं सुरेश गौड़ और आप देख रहे हैं ट्रिपल SSS HINDI TAROT। इसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो ये एक जनरल रीडिंग है, जैसा कि आप जानते हैं ये सब पर सौ परसेंट रेजोनेट नहीं होती, जिस पर जितनी रेजोनेट होती है प्लीज़ आप उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं। और ये तेरह MARCH से बीस MARCH के लिए वीकली यानी साप्ताहिक रीडिंग होगी। इसमें हम देखेंगे कि जो LIBRA के पर्सन हैं वो LIBRA के लिए क्या महसूस कर रहे हैं और वो उनसे क्या चाहते हैं। फिर हम देखेंगे कि LIBRA अपने पर्सन के लिए क्या महसूस कर रहे हैं और वो उनसे क्या चाहते हैं। और तेरह MARCH से बीस MARCH के लिए इस सप्ताह का या इस सिचुएशन का आउटकम क्या रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं कि जो LIBRA के पर्सन हैं वो LIBRA के लिए क्या महसूस कर रहे हैं, वो उनसे क्या चाहते हैं, आप अपने पर्सन के लिए क्या महसूस कर रहे हैं और आप अपने पर्सन से क्या चाहते हैं और इस सिचुएशन का आउटकम क्या रहेगा। किंग ऑफ पेंटिकल्स। तो आप चाहते हैं कि सबसे पहले अपने ऊपर फोकस किया जाए, इस रिश्ते में एक स्टेबिलिटी हो। आप महसूस कर रहे हैं कि जब आप स्टेबल होंगे, जब आप अपने ऊपर फोकस करेंगे, अपने अपना नेम, अपना फेम, अपना करियर, अपना बिजनेस, अपने लोग, सब कुछ अपने लिए अगर आप सोचेंगे और रिश्ते में स्टेबिलिटी लाएँगे या अपनी लाइफ में स्टेबिलिटी लाएँगे तो ये रिश्ता काफ़ी खुशियों भरा हो सकता है, मोहब्बत भरा हो सकता है। आगे इन द फ्यूचर कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो आप चाहते हैं कि सबसे पहले आप अपनी लाइफ में स्टेबिलिटी लाएं, अपने ऊपर फोकस करें, अपनी जिम्मेवारियों को समझें और अपनी बातें अपने तक सीमित रखें। तो आप इस रिश्ते में प्यार चाहते हैं, मोहब्बत चाहते हैं, स्टेबिलिटी चाहते हैं, एक ठहराव चाहते हैं कि इस रिश्ते में एक ठहराव हो और काफ़ी इस रिश्ते में खुशियाँ हो, प्यार हो, मोहब्बत हो, तो और ये रिश्ता आगे जाकर फ्रूटफुल हो। तो आ, आप उनसे अपने आ, आ, आपके पर्सन आपसे क्या चाहते हैं LIBRA? तो आपके पर्सन चाहते हैं कि इस रिश्ते में एक क्लियरिटी हो, क्लियरिटी के साथ, ऑनेस्टी के साथ, ईमानदारी के साथ ये रास्ता, ये इस रिश्ते को आगे बढ़ाया जाए। चाहे इस ये इसके लिए रूड बनना पड़े, चाहे कठोर बनना पड़े, चाहे अपने अपनों के खिलाफ जाना पड़े, लेकिन आप एक क्लियर कट कॉम्बिनेशन कॉम्युनिकेशन चाहते हैं कि इस रिश्ते में एक क्लियरिटी हो, एक क्लियर कट कम्युनिकेशन हो, ताकि इन द फ्यूचर कोई परेशानी, कोई दिक्कत इस रिश्ते में आगे ना रहे। चाहे उसके लिए आपको थोड़ा सा रूड बनना पड़े, कठोर बनना पड़े, अपनों के खिलाफ जाना पड़े, चाहे फिलहाल के लिए आपको वो अच्छा ना लगे, लेकिन फ्यूचर को अच्छा बनाने के लिए, लाइफ में खुशियाँ लाने के लिए आपको थोड़ा सा रूड बनना पड़ेगा, कठोर बनना पड़ेगा, अपनों के खिलाफ जाना पड़ेगा। तो आप चाहते हैं कि इस रिश्ते में क्लियरिटी हो, सच्चाई हो, ऑनेस्टी हो और एक क्लियर कट कम्युनिकेशन हो और चाहे इस अपनों के खिलाफ जाए, ये रिश्ता बने या ना बने, आगे बढ़े या ना बढ़े, लेकिन क्लियरिटी और प्योरिटी इस रिश्ते में होनी चाहिए, सच्चाई होनी चाहिए, एक ये रिश्ता बिल्कुल साफ सुथरा होना चाहिए। तो आ, आप अपने पर्सन के लिए क्या महसूस कर रहे हैं? एट ऑफ पेंटिकल्स, आपको लग रहा है कि जितना आपके पर्सन इस रिश्ते में मेहनत करेंगे, एफर्ट लगाएँगे, एनर्जी डालेंगे, उतना ही ये रिश्ता कामयाब हो सकता है, उतना ही इस रिश्ते में कामयाबी आ सकती है, तरक्की हो सकती है और आगे बढ़ सकता है। तो ऑनेस्टी और ईमानदारी के साथ इसमें एफर्ट लगाने की ज़रूरत है, मेहनत करने की ज़रूरत है, अपनी एनर्जी डालने की ज़रूरत है। तो इसमें अपनी एनर्जी डालें। वो आप महसूस कर रहे हैं कि जो उनके आप अपने पर्सन के लिए महसूस कर रहे हैं कि वो इस रिश्ते में जितना वो मेहनत करेंगे, जितना एफर्ट लगाएँगे, जितनी एनर्जी डालेंगे, उतना ही ये रिश्ता आगे बढ़ सकता है, ना तो कम हो सकता है, ना तो ज़्यादा हो सकता है। तो जितना वो मेहनत करेंगे, जितना इस रिश्ते को आगे बढ़ाने के बारे में सोचेंगे, इस पर काम करेंगे, उतना ही इस रिश्ते में स्टेबिलिटी आ सकती है, ये रिश्ता आगे जा सकता है, इसमें खुशियाँ आ सकती हैं। तो इसमें एफर्ट लगाएँ, एनर्जी डालें, मेहनत करें और इस रिश्ते को आगे बढ़ाएँ। आप ऐसा महसूस कर रहे हैं, ऐसा उनके लिए सोच रहे हैं। तो आप उनसे क्या चाहते हैं? आप जस्टिस, आप न्याय चाहते हैं। आप चाहते हैं कि इस ये रिश्ता, इस रिश्ते में न्याय हो और ये रिश्ता न्यायप्रिय बने, किसी के साथ कोई धोखा ना हो, कोई छल कपट ना हो, कोई चालबाजी ना हो। आप ऑनेस्टी और ईमानदारी के साथ चाहते हैं कि ये रिश्ता आगे बढ़े, जिसने जैसा कर्म किया है कर्मानुसार उसको फल मिले। अगर आ, आ, उन्होंने अच्छे कर्म किए हैं, अच्छे कर्माज किए हैं, तो वो उनको अच्छा यूनिवर्सिटी अच्छा फल देंगे, अच्छा। और अगर उन्होंने कुछ गलत किया है तो वो इससे बच नहीं सकते, तो उनको वो फेस करना पड़ेगा। तो और अगर अब तक उन्होंने कुछ गलत किया है तो वो आप चाहते हैं कि वो अपने कर्माज सुधार लें और सामने वाले से माफ़ी मांगे और सामने वाले को माफ़ कर दें। और अगर वो सामने वाले से माफ़ी नहीं मांगते हैं तो अपने मन से उनको माफ़ करके आगे बढ़े। और इसमें न्याय आ रहा है, इसमें स्टेबिलिटी आ रही है, इसमें बैलेंस आ रहा है आपकी लाइफ में। तो आप महसूस कर रहे हैं कि इसमें सबके साथ न्याय मिले, किसके किसी को कोई धोखा ना हो, किसी के साथ कोई छल कपट ना हो, और इसमें न्याय करें और न्यायप्रिय बने और ऑनेस्टी और ईमानदारी के साथ इस रिश्ते को आगे बढ़ाएं। इसमें कोई धोखाधड़ी ना हो, कोई छल कपट ना हो। तो आप ऐसा उनसे चाहते हैं। तो इस रिश्ते का आउटकम क्या रहेगा? सिक्स ऑफ कप्स। तो इस रिश्ते का आउटकम ये बता ये बता रहा है सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड कि वो इस रिश्ते में एक रिकॉन्सिलेशन चाहते हैं, इस रिश्ते को दोबारा से बढ़ाना चाहते हैं। जो परेशानियाँ, जो दिक्कतें हो सकता है पास्ट में आई हैं तो उनको वो ख़त्म करके इस रिश्ते को, इस रिश्ते में दोबारा से मेल जोल बढ़ाना चाहते हैं, दोबारा से शुरुआत करना चाहते हैं, एक रीबिगनिंग चाहते हैं। उन पुरानी चीज़ों को, पुरानी यादों को जो उनको परेशान कर रही थी उनको भूल जाना चाहते हैं और जो पुरानी चीज़ें जो उनको खुशियाँ दे रही हैं उन खुशियों को, उस हिस्ट्री को वो दोहराना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि उन पुराने दिनों को, उन पुरानी चीज़ों को, उन पुरानी बातों को याद किया जाए जिससे उनको खुशी मिलती है, प्रसन्नता मिलती है, हैप्पीनेस मिलती है। तो इसमें वो हो सकता है कि दोनों ही ऐसा चाह रहे हैं या कोई एक ऐसा चाहता है, महसूस कर रहा है कि इस रिश्ते में एक रिकॉन्सिलेशन हो, दोबारा से इस रिश्ते को आगे बढ़ाया जाए, उन पुराने दिनों को, पुरानी चीज़ों को, पुरानी हिस्ट्री को दोहराया जाए जिसमें काफ़ी खुशियाँ मिलती हैं और मेल जोल आप बढ़ाना चाहते हैं और इसमें आगे जाकर खुशियाँ आ सकती हैं। तो मेल जोल बढ़ाइए, खुशियाँ बढ़ाइए, रिकॉन्सिलेशन कीजिए, शुरुआत कीजिए, बिगनिंग कीजिए और उन दिनों को, उन सिचुएशन को याद कीजिए जो आपको काफ़ी खुशी देता है, जिससे आपको काफ़ी खुशी मिलती है, प्रसन्नता मिलती है। ऑनेस्टी और ईमानदारी के साथ आप आगे बढ़िए और परिवार के साथ, फैमिली के साथ मिलकर इस रिश्ते को आगे बढ़ाइए। ये रिश्ता आगे जाकर काफ़ी खुशियों भरा हो सकता है अगर आप इसमें दोबारा से एक बिगनिंग करते हैं, एक शुरुआत करते हैं। तो इसमें एक बिगनिंग करने की ज़रूरत है, एक शुरुआत करने की ज़रूरत है और उन पुरानी हिस्ट्री को, पुराने दिनों को, पुराने ख्यालों को जो काफ़ी खुशियाँ देता था, पास पास्ट और प्रेजेंट को मिलाकर आप एक नया फ्यूचर बनाना चाहते हैं, खुशियों भरा बनना चाहते हैं। आज के लिए बस इतना ही, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए क्योंकि इससे मोटिवेशन मिलता है, हेल्प मिलती है, वीडियो बनाने में काफ़ी खुशी होती है और एक अच्छा कमेंट्स अगर आप देते हैं तो काफ़ी प्रसन्नता के साथ, काफ़ी खुशी के साथ वीडियो बनाने में मज़ा आता है। तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करने में कंजूसी बिल्कुल मत कीजिए। तो फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक अपना प्यार और आशीर्वाद बनाए रखिएगा। नमस्ते, thank you so much.